Question one, question one में दो अपने पास मटेरियल है P and Q, ठीक है, P and Q, और दोनों का इनिशियल एक्टिविटी, स्टार्टिंग में एक्टिविटी दोनों का सेम दिया, lambda naught, sorry A naught, ठीक है, दोनों का एक्टिविटी इनिशियली ए not दे रखा है और हमसे t equal to two tau time two tau t equal to two tau time के बाद रेशियो पूछा है r का, ठीक है। R हमसे बोला r is minus d A by d t, ये बता रखा है, ठीक है। देखो सॉल्व करते हैं। पहले हमें ये फॉर्मूला मालूम है, a is equal to A naught e to the power minus lambda t, a is equal to A naught e to the power minus lambda t, ठीक है, अपने को ये मालूम है। इसमें आगे देखें, इसको डिफरेंशिएट करें, d A by d t, d A by d t is equal to minus d A by d t कर ले, ए not lambda ई के पावर माइनस लैम्डा टी, ठीक है, माइनस लैम्डा टी। तो कंपेयर करना चाहें d A by d t of P upon by d t of Q, ठीक है, माइनस साइन लगे हुए हैं नहीं लगे हुए कोई मीनिंग नहीं है, वरना दोनों कैंसिल हो गए। यहाँ पे आए, ये आएगा A naught lambda one, P को वन बोल रहे हैं, ठीक है, लैम्डा वन और e to the power minus lambda one into t, ये आ जाएगा A naught A naught e to the power lambda two e to the power minus lambda two t, ये मिलेगा। इसके बाद आगे बढ़े, ये आर पी हो गया, R P upon R Q is equal to, और हमें ये भी मालूम है lambda is one by T average, one by T average है ना, lambda is one by T average. तो लैम्डा वन तो वन बाई टाउ दे रखा है और lambda two one by two tau दे रखा है, इसको रख दे, lambda one e to the power minus e to the power minus t by tau upon lambda two e to the power minus t by two tau, ठीक, लैम्डा वन लैम्डा टू रख दिया। इसके बाद R P upon R Q, R P upon R Q आ जाएगा lambda one by lambda two, और यहाँ कितना आ जाएगा, अच्छा अब at at t equal to two tau पे पूछा है, रखेंगे ई का पावर माइनस टू ई का पावर माइनस वन, तो वन बाई ई, ठीक है। और ये रेशियो, ये रेशियो लैम्डा वन इससे ये है वन बाई टाउ, ये है वन बाई टू टाउ, तो टू वन बाई ई कितना आ गया, two by E, two by E, तो आंसर आ गया एन इक्वल टू टू।
क्वेश्चन नंबर टू में हमें इक्विलेटरल प्रिज्म दे रखा है और कैलकुलेशन है इस क्वेश्चन में। Theta equal to sixty degree, ठीक है, थीटा सिक्सटी डिग्री और angle of incidence is sixty degree और इसका refractive index n, equilateral prism दे रखा है हमें, angle of incidence is sixty degree and refractive index n. तो यहाँ पे यहाँ पे angle of emergence angle of emergence theta is a function of n, ठीक है, theta is a function of n. तो हम फॉर्मूले यूज करते हैं, ये जो थीटा गिवन है एक्चुअल में ए बोले, a is equal to R one plus R two, a is equal to R one plus R two, ये आर वन है, ये are to है, ठीक है, एक तो ये हमें मालूम है ए सिक्सटी है, तो अगर हम are to चाहें, R two is sixty minus A minus R one, sixty minus R one, equation one, equation one, ठीक है। इसके बाद और बात करें, R two sixty minus R one आ गया अपना। इसके बाद स्नेल्स लॉ लगाते हैं पॉइंट वन पे और टू पे, ठीक है। वन पे अगर स्नेल्स लॉ अप्लाई करें तो sine sixty, one sine sixty is equal to n sine R one, यहां से साइन are one आ गया, sine R one root three by two n, ठीक है, root three by two n. और इसी से हम कॉस आर वन भी निकाल ले रहे हैं क्योंकि आगे यूज आना है, हम ऑलरेडी कैलकुलेट कर ही ले रहे हैं। ये आर वन, ये रूट थ्री, ये two n under root four n square minus three, under root four n square, under root four n square minus three. तो कॉस आर वन यहां से आ जाएगा, जरूरत पड़ेगा इसलिए कर रहे हैं। Cos R one is under root four n square minus three upon two n, ठीक है, ये मिलेगा। अब इसके बाद ये इसको बोल देते हैं सेकेंड। इसके बाद आगे देखें स्नेल्स लॉ एक यहां पे भी लगेगा, पॉइंट टू पे स्नेल्स लॉ लगाए, टू पे n sine R two, n sine R two is equal to sine theta, n sine R two is equal to sine theta, ठीक है। Sine theta is equal to यहां से n sine R two, sine R two हो जाएगा, यहां से देखो sine R two sixty minus R one रख सकते हैं, सिक्सटी माइनस are one, यहां से साइन थीटा एन फॉर्मूले लगाए, साइन सिक्सटी डिग्री ये हो जाएगा root three by two cos R one, जरूरत पड़ी कॉस आर वन की इसीलिए पता कर रखा था, cos R one minus cos sixty half sine R one, ठीक है, साइन are one. यहां से साइन थीटा सॉल्व करते चलेंगे, साइन थीटा are one वगैरह रख के N N root three by two N root three by two cos R one, cos R one यहां से रखेंगे under root four n square minus three upon two n minus sine R one रख दो root three by two n, तो यहां आ जाएगा root three by four n, ये हाफ ऑलरेडी है, साइन are one रख दिया root three by four n. अब डिफ्रेंशिएट करेंगे cos theta d theta by d n, क्योंकि हमें यही सॉल्व करना है, तो डिफ्रेंशिएट किया minus cos theta d theta by d n, और इसको डिफ्रेंशिएट किया तो जो मिलेगा यहाँ पे एन तो चला जाएगा, इसके इसको पूरा डिफ्रेंशिएट करके जो भी आएगा, और यहाँ से अगर हम d theta by d n निकालेंगे, डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं बस ये अपॉन कॉस थीटा, और हमें वैल्यू बतानी है when theta is equal to sixty degree, तो यहाँ से ऑन सॉल्विंग ये get d theta by d n is equal to two, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें हमें जो डायग्राम दे रखा है उसमें व्हीट स्टोन ब्रिज बनता हुआ दिखेगा, और ये एक इजी क्वेश्चन है अगर हम पहचान ले Wheatstone bridge six point five volt और टू ओम सिक्स ओम ये twelve ohm R equal to two ohm, ठीक, eight ohm two four one two one ohm and two ohm, ठीक है। अब अगर देखिए ratio one is to two और इसका भी वन is to to, तो ये व्हीट स्टोन ब्रिज है, हम इसको हटा सकते हैं यहाँ से, एट ओम को हमने रिमूव, ठीक है। इसके बाद हम सॉल्व करेंगे one plus two three and this six, इन दोनों का रिजल्टेंट, ये दोनों पैरेलल में है, रिजल्टेंट आ जाएगा टू, तो हम उस पूरे सिस्टम को हटा के, इस पूरे सिस्टम को हटा के यहाँ पे बना सकते हैं टू, तो हमने यहाँ पे बना दिया टू ओम, ठीक है, टू ओम, और ये कितना दिखा फोर ओम। अब इनका ratio six is to twelve, one is to two और यहाँ भी वन is to to, तो हम ये टेन ओम भी रिमूव कर सकते हैं और टेन ओम भी रिमूव कर दिया। ये सिक्स प्लस ट्वेल्व एटीन और ये टू प्लस फोर सिक्स, इनका रिजल्टेंट निकाल लेते हैं। बहुत इजी सा क्वेश्चन हो गया। इनका रिजल्टेंट सॉल्व करेंगे तो देखें क्या मिलता है। ये टू तो है ही है और साथ में इन सब इनका resultant six point five volt, ठीक है, R equal to two ohm. इनका जो रिजल्टेंट मिलेगा वो आएगा आर, उसको आर इक्विवेलेंट बोल दे रहे हैं। आर इक्विवेलेंट यहाँ पे R equivalent will be equal to eighteen into six, ये eighteen into six R one R two upon R one plus R two, twenty four, four कितना आ गया नाइन बाई टू ओम। अब ओवरऑल इक्विवेलेंट आएगा, ओवरऑल इक्विवेलेंट को हम स्मॉल are equivalent बना लेते हैं, इसको हटा देंगे तो ओवरऑल इक्विवेलेंट बन जाएगा ये। ओवरऑल इक्विवेलेंट are equivalent कितना मिलना चाहिए, R equivalent will be equal to, वो दोनों सीरीज में थे, टू प्लस ये nine by two, that is thirteen by two, that is six point five ohm. और तो करंट कितना मिलेगा, V by R, six point five upon six point five, that is equal to one. Question number ten में ये दे रखा है कि एक स्फीयर है यूनिफॉर्म चार्ज डेंसिटी का और उसमें कैविटी are to radius का क्रिएट किया and R two minus R one is equal to P, sorry P R two minus R one P नहीं, R two minus R one is equal to A, ठीक है, ये आर वन है, R two minus R one is equal to A दे रखा है, या बोले R one minus R two दे रखा है, R one minus R two is equal to A। और इसमें कहीं पे पॉइंट पी पे, ठीक है, एट पोजीशन are, अंदर पॉइंट किसी पॉइंट पे पोजीशन वेक्टर are लेते हुए अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो क्यू पॉइंट क्यू नाम रख देते हैं, आर पे जो फील्ड आता है वो हमें मालूम है फील्ड यूनिफॉर्म होता है, हम लोगों ने पढ़ रखा है, rho by three epsilon naught into vector A, ठीक है। तो it depends on vector A, it depends on vector A and is uniform, and is uniform, it is independent of R, it depends on vector A, this is vector A, this is vector A, ठीक है। तो it depends on vector A and is uniform, तो इसका आंसर जो मिलेगा वो डी होगा, आंसर is D.
हमें दो ग्राफ दे रखे हैं इलेवन में, एक ग्राफ तो इस तरह दे रखा है, दूसरा ग्राफ दे रखा है, बट ग्राफ में ध्यान देने वाली बात ये है, ये स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन ग्राफ नहीं है। हम बोले हम जो नॉर्मली पढ़ते हैं स्ट्रेस वाई एक्सिस पे होता है और स्ट्रेन एक्स पे, तो strain versus strain, strain versus stress है। अगर हम ऑर्डर में बोले उसको स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन बोले तो स्ट्रेन वर्सेस स्ट्रेस। तो यंग्स मॉडुलस पहले कंपेयर करें, पी और क्यू, पी और क्यू इन एंगल से आएगा यंग्स मॉडुलस, जिसका ये वाला एंगल ज्यादा होगा क्यू के लिए ज्यादा है और इसका कम है, ये थीटा क्यू और ये theta P, this is theta Q, ठीक है, थीटा क्यू। तो Young's modulus of Q is greater than Young's modulus of P. तो डी ऑप्शन तो गलत हो गया, क्यू का ज्यादा है तो डी नहीं है। और जिसमें ये पार्ट होता है उसका नेचर मोर टेंसाइल, ये टेंसाइल भी है, साथ ही साथ में डक्टाइल भी है, और ये जो है ब्रिटल। ये ग्राफ अचानक से खत्म हो गया, तो इसमें इसमें हम बोले इलास्ट इलास्टिक लिमिट के बाद ज्यादा ग्राफ बना ही नहीं, अचानक से खत्म हो गया, तो ब्रिटल नेचर का है, और ये टेंसाइल और डक्टाइल दोनों है। तो हम बोले P is more ductile than Q, P has more tensile strength than Q. तो आंसर होंगे A and B. Question number twelve, question number twelve में एक सिचुएशन क्रिएट की है कि एक स्फेरिकल ड्रॉप ड्रॉप है और अपनी ग्रेविटी की वजह से ये इक्विलिब्रियम में है, ठीक है। तो हम डीएम मास के बारे में स्टडी करेंगे। डीएम मास, ये डीएम मास, ठीक है, डीएम मास के बारे में स्टडी करेंगे। एरिया डीए ले ले और इसके अक्रॉस जो प्रेशर है इस साइड, इस साइड हम पी मान लेते हैं, इस साइड मानेंगे P plus D P, P plus D P, ठीक है, P plus D P। और देखना यहाँ पे अगर हम स्फीयर कंसिडर करें तो अंदर फोर्स लग रहा होगा D M into G, force of gravitational attraction, ठीक है, gravitational force of attraction D M into G. और यहाँ पे जो प्रेशर डिफरेंस है उसकी वजह से जो फोर्स आएगा D P into A, D P into A, D P into A, और साइन के साथ लिखे तो माइनस डीपी इंटू ए, तो minus D P minus D P into A is equal to D M into G, minus D P into A is equal to D M into G. यहां से आ, हमने एरिया डी ए लिया है, सॉरी इसको डी ए करेंगे, D P into D A, D P into D A, D P into D A is equal to D M. D M mass इतनी एरिया का है और आर दूरी पे हमने ये एलिमेंट माना है, आर दूरी पे थिकनेस डी आर का, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा D M rho D A into D R, density into volume into G. G का फॉर्मूला, जी आएगा rho R upon three into four pi G, ठीक है। Rho R rho R four pi G upon three ये मिला। यहां से डी ए से डी ए कैंसिल कर दिया, minus D P is equal to rho square rho four pi G rho square four pi G rho square by three, four pi G four pi G rho square by three R D R, ठीक है। दोनों तरफ इंटीग्रेट कर देंगे। अच्छा, इसके बाहर यहाँ पे प्रेशर कितना होगा, यहाँ पे बाहर प्रेशर जीरो होगा और हमें आर दूरी पे निकालना है, तो हम लिमिट लेंगे, लिमिट लेंगे यहाँ पे ध्यान से देखना, लिमिट are से कैपिटल आर, और कैपिटल आर पे प्रेशर कितना होगा जीरो, और आर दूरी पे सेंटर से प्रेशर कितना माना है पी, और यहाँ से इंटीग्रेट करके हमें मिल जाएगा P is proportional to P is proportional to R square minus R square, ठीक है। इससे चेक करेंगे रेशियो अब, और रेशियो चेक करेंगे तो हमें मिलेगा, करेक्ट ऑप्शंस मिलेंगे बी एंड सी, ठीक है। क्वेश्चन थर्टीन काफी इजी क्वेश्चन है। पहले एयर में हम निकालेंगे, जब इसके बीच में एयर फील्ड है तो कैपेसिटेंस जो आएगा सी वन वो आ जाएगा epsilon naught S by D, epsilon naught S by D, ठीक है, epsilon naught S by D. बाद में इसमें मीडियम इस टाइप भर दिए गए हैं, तो अगर हम उसका इक्विवेलेंट डायग्राम बनाएं तो ऊपर दो कैपेसिटर हैं सीरीज में और दूरी है प्लेट्स के बीच D by two D by two, और इसमें भर रखा है epsilon one is equal to two, इसमें भर रखा है epsilon two is equal to four. ये फिल कर रखे हैं अपने डाइलेक्ट्रिक्स, और नीचे एक ही कैपेसिटेंस है, ये एक ही कैपेसिटेंस है जिसमें हमने एप्सिलॉन वन फिल कर रखा है, epsilon one is equal to two, और जो दूरी आएगा डी आएगा, यहाँ डी बाई टू आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो इक्विवेलेंट आया वो सी टू आया, सी टू इन सबका, ये दोनों सीरीज में है, इनका इक्विवेलेंट निकालेंगे, इसके साथ पैरेलल में एडअप करेंगे, ठीक है। तो ऊपर सॉल्व करें अगर, ऊपर नाम रख देते हैं इनका स्मॉल सी वन या सी वन सी टू है ना, हम इनका सी सी स्मॉल सी रख देते हैं, small c one, small c two, small c three, ठीक है। तो small c one, small c one आएगा एप्सिलॉन not a और के टू आ जाएगा, two epsilon naught A, A हो जाएगा अपना S by two, S by two upon D by two, ठीक है। तो यहां से आएगा two epsilon naught S by D, naught S by D. C two आ जाएगा four epsilon naught S by D, ठीक है, four epsilon naught S by D ये मिल जाएगा। और इनका इक्विवेलेंट सी इक्विवेलेंट, ये दोनों सीरीज में है, तो C one C two upon C one plus C two आएगा, तो two into four upon upon two plus four six six और आएगा epsilon naught S by D, ठीक है, epsilon naught S by D कितना मिलेगा ये eight by six, eight by six means four by three epsilon naught S by D, this is C equivalent. और नीचे सी टू अगर सी थ्री कैलकुलेट करें, सी थ्री सी थ्री हमें मिलेगा epsilon two epsilon naught A, A जो है वो एस बाई टू है और डी जो है वो पूरा कंप्लीट डी है, तो epsilon naught S by D C three, और ये सी इक्विवेलेंट और सी थ्री पैरेलल में है, तो सी सी टू मिलेगा अपने को C one plus C two, that is four by three plus one epsilon naught S by D. This comes out to be seven by three epsilon naught S by D. C two is equal to seven by three, seven by three और epsilon naught S by D क्या है सी वन, तो C two by C one is equal to seven by three. Answer कौन सा मिला अपने को? B.
Question number fourteen, physics. The ideal monatomic gas is confined in a horizontal cylinder by a spring-loaded piston. So we have a diagram somewhat like this. The spring, this is your gas.
Chalo. Initially the gas is at temperature T one, pressure P one and volume V one, and the spring is in its lax state. The gas is then heated very slowly to temperature T two, pressure P two and volume V two. During this process, the piston moves out by a distance x. Ignoring friction between piston and cylinder, the correct statements are. See, initially spring is at relaxed state, so x equals to zero. Here is some pressure P one, here will be some pressure P naught. So P one A will be equals to P naught A, so that the piston is in equilibrium. Pressure P one, volume V one, temperature T one. Okay. Now what this is, ki some heat is given to this system such that temperature changes to T two, volume to V two and pressure to P two. So from initially we can say that P one is equals to P naught, and this spring compresses by a distance x. When the temperature, volume and pressure are increased by giving heat to this system, the spring compresses by a distance x. Okay. So what is it asking now? P one equals to P naught. Here again the piston will be in equilibrium. The piston in equilibrium implies P two A will be equals to P one A, basically P naught A plus K X. Okay. Now P naught we can put as equal to what? P one. So from here we can write P two A equals to P one A plus K X, which implies X is equals to P two minus P one into A by K. Got it? Or we can also write the value of K, that is K is equals to P two minus P one A by X. So here we have the one equation. Okay. To calculate X, X can be written as V two, the final volume, minus V one upon A. That X into A is actually what? Change in the volume. Okay. So we have got these two equations. Now the first case, option A.
V two is equals to two V one, T two is equals to three T one. Energy stored in spring is half K X square. So putting out all the values, half K X square, K can be written as half K X square. So K X we can write this as half K into X, that is P two minus P one into A into V two minus V one upon A. So we have this U S as half P two minus P one into V two minus V one. Also applying ideal gas law, P one V one by T one is equals to P two V two by T two. Putting all the values, V two is two V one, so P one V one by T one is equals to two V one by three T one. So this implies P one is two by three T two. So putting all the values, U S is equals to half three by two P one minus P one into V two, that is two V one, which gives the answer three by two minus, that is one by two, so one by four, this will be equals to half P one V one. Acha. Case B, change in internal energy. So this is what energy stored in spring. So change in internal energy, delta U is equals to N C V delta T. C V is, so we are checking the option B. C V for a monatomic is three by two R. So this is N three R by two delta T, which comes out to be three by two N R delta T, which is three by two P two V two minus P one V one, which is equals to three by two. Again putting the values, P two is three by two P one, so three by two P one into two V one minus P one V one is equals to three by two, two cancel, two, this is three P one V one. So we can check these options A and B are correct. For checking work done by gas, so work done by gas will be equals to half K X square as piston in equilibrium.
So C and D are wrong and A and B are correct. C and D now we can prove in the same way, they will be coming out to be wrong. So here now we are getting the answers as A and B. Achha. But there could be one more solution of this problem. If P naught is taken as variable, okay, if P naught is taken as variable, the answer would have been only option B. So the answer for this from our side is A and B or only B. Got it? It's a question from nuclear fission. A fission reaction is given, uranium ninety-two two three six giving one forty xenon fifty-four plus thirty-eight strontium ninety-four plus X plus Y, where X and Y are two particles. Considering uranium at rest, the kinetic energy of the products are denoted by K X E and K strontium. For X and Y it is given as two mega electron volt and two mega electron volt. Kinetic energy are given as two mega electron volt and two mega electron volt. Let the binding energies per nucleon be seven point five, eight point five and eight point five. So find the options correct. Okay. The change in energy Q released, Q released will be actually equal to one forty into eight point five plus ninety-four into eight point five minus seven point five into two thirty-six, which comes out to be seventeen seventy plus seven ninety-nine minus, uh, just a second, sorry, ye one forty into eight point five, this will be eleven ninety plus seven ninety-nine minus seventeen seventy, which is equals to two one nine mega electron volt. And this energy will go as what? This two one nine mega electron volt will be going as kinetic energy of xenon plus kinetic energy of strontium plus kinetic energy of these two, that is four mega electron volt, So we have kinetic energy of xenon plus kinetic energy of strontium as two one five mega electron volt. So this we got by energy. Considering about momentum, if we talk about the momentum of X and Y, it will be root two M K. Their masses are highly negligible. So neglecting momentum of X and Y, neglecting momentum of X and Y, we have the momentum of xenon and strontium must be equal. So we have momentum of xenon should be equals to momentum of strontium, and kinetic energy is equals to P square by two m. So this implies kinetic energy of xenon can be written as P square by two into one forty, and kinetic energy of strontium can be written as P square by two into ninety-four. Solving from here, we can get the ratio of kinetic energy of xenon upon kinetic energy of strontium as ninety-four upon one forty. And putting by these values over here, we can have the exact answers. Achha, there is one more thing in the question. What is X and Y? What are these X? So by balancing atomic mass and mass number, balancing atomic number and mass number, X and Y are one and zero. That is, they are what? They are provided as N's exactly. Okay. Question number seventeen eighteen, which is a paragraph. Light guidance in an optical fiber can be understood by considering a structure comprising of thin solid glass cylinder of refractive index N one surrounded by a medium of low refractive index N two. The light guidance in this structure takes place due to successive T I Rs at the interface of media N one and N two as shown. All rays with angle of incidence I less than a particular value I M are confined in the medium of refractive index N one.
The numerical aperture of the structure defined as sin I M. All rays with angle of incidence I less than a particular value I M are confined in the medium. This is known as what? Numerical aperture. Okay. So you have this structure like this. This medium is some N one medium. This medium is some N two medium. And this is being shown as the angle of incidence I. This surrounding medium can be taken as N. Okay. So light goes from here like this. It undergoes T I R over here. So let this angle be theta. For T I R, theta should be always greater than theta C, which is equals to sine inverse N two by N one. Okay. If this is theta, this angle R will be equals to ninety degree minus theta. Theta is always greater than this thing, so R should be, for T I R to happen, theta should be greater than theta C, so R equals to ninety minus theta. Theta is always greater than this thing, so R should be always less than ninety minus theta C. Okay. Applying Snell's law at this point, N into sin I is equals to N one into sin R by applying the Snell's law. This implies sin I is equals to N one by N into sin R. For T I R to take place, this thing should always be less than what? N one by N into cos R, eh, sorry, into cos theta. So this implies numerical aperture sin I M. It is saying already that all rays with angle of incidence less than a particular value. इससे छोटा अगर क्या होता है I, तो I छोटा तो sin I क्या हो गया छोटा, will undergo what? T I R. तो sin I M will be coming out equal to N one by N under root one minus sine square theta C, which gives us the value as N one by N under root one minus sine theta C is N two, that is N two square by N one square. So this is equals to one by N under root N one square minus N two square. Now putting down the values, we can verify that option A and C are going to be the correct ones. We have to simply put the values. Okay, as far as question number eighteen is concerned, we join them longitudinally. Okay, so this is one and this is the other. Even if we join them longitudinally, it is defining sin I M as the any angle less than it. So whichever is less, so since N A two is less than N A one, the answer will be option D. Because when, when I will be less than N A two, it will be automatically what? Less than N A one.
Question number five की हम लोग बात कर रहे हैं। Large spherical mass M is fixed at one position and two identical point masses M are kept on a line passing through the center of M. Okay, the point masses are connected by a rigid massless rod of length L and this assembly is free to move along the line joining them. All the three masses interact only through their mutual gravitational interaction. Okay, इस लाइन को बहुत ध्यान से देखना है कि सिर्फ अपनी ही ग्रेविटेशनल इंटरेक्शन के से वो लोग मूव होते हैं। And the point mass nearer to plus M, okay, it's capital M, is at a distance r equals to three L from M. The tension in the rod is zero for M equals to K times M by two eighty eight और K की मुझे वैल्यू निकालनी थी। तो कुछ इस तरह का सिस्टम मुझे गिवन है, एक कैपिटल M मास है एंड इसी से कुछ दूरी पर ये वाली डिस्टेंस मुझे r दे रखी है। यहां पर एक पॉइंट मास मौजूद है स्मॉल m और इस वाले मास से L दूरी पर एक दूसरा पॉइंट मास मौजूद है अगेन जिसका नाम है स्मॉल m। इस तरह से मेरे को तीन मासेस का एक सिस्टम दिया है और इन दोनों को एक रॉड से जोड़ा गया है, यानी छोटा m और दूसरा वाला छोटा m, these are connected by a rod, massless rod हम लोगों को गिवन है इसमें। ठीक है, चलो इस मासलेस रॉड के बारे में चर्चा कर ली जाए कि इसमें हमें टेंशन क्या लानी है, जीरो लानी है। उससे m की जो वैल्यू आएगी उस समय जब टेंशन जीरो होगी तब के लिए हमको k की वैल्यू फाइंड आउट करनी होगी जो एक्सप्रेशन दिया है अकॉर्डिंग टू that. तो अगर मैं इस सिस्टम पे नेट फोर्सेस की बात करता हूं तो नेट फोर्सेस की बात करते हैं इस वाले सिस्टम। चलो, इस m के कारण जो फोर्सेस लगेंगी दोनों अट्रैक्टिव टाइप की फोर्सेस होंगी, उन दोनों अट्रैक्टिव फोर्सेस को लिखने की हम लोग कोशिश करते हैं। कितनी आ जाएगी वो, G M M upon R. R की वैल्यू मुझे क्वेश्चन में थ्री एल गिवन है, मतलब कि थ्री एल का स्क्वायर प्लस दूसरे वाले मास पे G M M upon three L plus L is four L whole square. Alright, और ये डिवाइडेड बाय हमने क्या कर दिया है टू एम से। आगे हम लोग जब इस वाले मास की बात करेंगे तो इस वाले मास के ऊपर अब हम लोग नेट फोर्स लिख रहे हैं, let's write it. ये आ जाएगी हमारे पास जी बड़े मास की वजह से आ गई थ्री एल स्क्वायर माइनस इस मास की वजह से जो फोर्स लगेगी वो राइट हैंड साइड, बड़े मास की वजह से लेफ्ट हैंड साइड, तो माइनस हमारे पास में आ जाएगा G M square upon L square, कुछ इस तरह से। और क्योंकि छोटे एम पर लिखी गई थी इसीलिए डिवाइडेड बाय एम। इस इक्वेशन को जब हम लोग सॉल्व करते हैं तो what we get is the value of m comes out to be seven m upon two eighty eight, which is our required answer. तो हमारा जो आंसर यानी k की वैल्यू है हो जाएगी triple zero seven. Alright, question number six, error का question. Energy of a system as a function of time is given by E as a function of time equals to A square exponential, मतलब e raise to the power minus alpha t. ये हम लोगों को यहाँ पर गिवन है, ठीक है। अब एक्सपोनेंशियल लिखा है, इसे e ही लिख लेते हैं, e raise to the power minus alpha t, this is given to me. Alpha की वैल्यू पॉइंट टू पर सेकेंड दे रखी है, ए में एरर बता रखी है one point two five percent की और टाइम के मेजरमेंट में वन पॉइंट फाइव परसेंट की। मुझे परसेंटेज एरर निकालनी है ई में at t equals to five seconds. कुछ भी नहीं करना है, दोनों तरफ लॉग ले लेना है हमेशा की तरह। नेचुरल लॉग लेंगे तो अच्छा लगेगा हम लोगों को। तो L N E equals to two D A by D T आ जाएगा ये, ठीक है। ये हमारे पास में आ जाएगा डी ए अपॉन ए, क्योंकि हम लोग लॉग ले रहे हैं, ठीक। तो पहले तो लॉग ही लेके लिख लेते हैं, ये आ गया टू एल एन ए और यहां पर इसका भी लॉग लेंगे तो आ जाएगा minus alpha t. L N E होगा ना, तो ई की पावर समथिंग इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, L N E base E, तो ये हो जाएगा वन, उससे this becomes two L N A. अब जब मैं इसे डिफरेंशिएट करता हूं तो हमारे पास में देखें जरा क्या आ जाता है। डिफरेंशिएट करूंगा डी अपॉन ई आ जाएगा, यहां पर two times of D upon A आ जाएगा और यहाँ पे प्लस हो जाएगा क्योंकि मेरे को मैक्सिमम परमिसिबल एरर लिखनी होती है। मान लीजिए टाइम में एरर अगर नेगेटिव होती और ए में एरर अगर पॉजिटिव होती है तो एरर कभी घटती नहीं। हम लोग हमेशा बात कर रहे होते हैं मैक्सिमम परमिसिबल एरर की, जो कि हमेशा क्या होती है, एडअप होती है। So this minus sign would be converted into a plus sign जब हम लोग एरर्स को ऐड कर रहे होंगे। तो अब हम लोग इसमें एरर वाला फॉर्मूला जो है उसको अप्लाई कर देते हैं। इसको अब डिफरेंशिएट किया तो हमारे पास में जो चीज आती है it comes out to be, let's see, I am putting the values two times हमें जो वैल्यू दे रखी है ई के मेजरमेंट में हम लोगों को एरर निकालनी है, तो इसको लिख लेते हैं हम लोग percentage error in E equals to two times L N A. L N A का मतलब डी ए अपॉन ए, और ए में जो एरर है वो मुझे कितनी रखी है one point two five percent की, मतलब कि two times one point two five multiplied by ten की पावर माइनस टू, बीच में प्लस का साइन जैसा हम लोगों ने कहा था। अल्फा की value is given to me as zero point two, ठीक है। टाइम फाइव सेकेंड्स में निकालना है और टाइम में error is one point five percent, तो five into one point five it becomes seven point five into ten power minus two. Alright, इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमारे पास जो परसेंटेज एरर है it comes out to be one point two five, two point five, ये हो जाएगा one point five, so it comes out to be four percent, which is the required answer. Okay. Question number seven, the densities of two solid spheres A and B of the same radii r vary with radial distance r as,
हम लोगों को दो अलग अलग डेंसिटीज दे रखी हैं,
सॉलिड स्फीयर है
equals to k times r upon r, और जो दूसरा स्फीयर दे रखा है उसकी जो density it is given k times
r upon r raise to the power five. ये हम लोगों को डेंसिटीज जो है वो रेडियल डिस्टेंसेस के साथ वेरिएशन में दी हुई है। Moments of inertia of the individual spheres about axis passing through their centres are I and I B. ठीक है, I B upon I A की वैल्यू एन बाई टेन दे रखी है, एन की वैल्यू निकालनी है। बहुत ही आसान क्वेश्चन।
हम लोग डायरेक्टली इसके अंदर डी I की बात करते हैं, यानी डी I of ए निकाल लेते हैं।
ठीक है, तो वेरिएशन हम लोग जानते ही हैं डेंसिटी में किस तरह से हो रहा है। तो डी I जो होगा वो क्या हो जाएगा two by three M R square solid sphere का,
उसी वाली वैल्यू को काम में लेना है, तो हमने लिखा two by three integration of,
अब इसका जब मैं मास लिखूंगा तो मैं लिखूंगा rho multiply by the volume.
R पे जाके एक छोटा सा डी आर रेडियस थिकनेस यहां पर डी आर होगी, और अब इसका हम लोग वॉल्यूम लिख रहे होंगे तो it becomes what, rho times four pi r square जो इसका एरिया होगा मल्टीप्लाइड बाय डी आर।
ठीक है, तो ये तो हम लोगों ने क्या लिख लिया, इसका वॉल्यूम लिख लिया four pi r square d r से। और अभी इसके आगे क्या होगा, इसके आगे हम लोग एम आर स्क्वायर जो हमारे पास में मोमेंट ऑफ इनर्शिया है उसका आर स्क्वायर भी अभी इसमें मल्टीप्लाई करना बाकी है।
तो इस तरह से this is the mass वाला part, this is the M R square r square वाला पार्ट,
टू बाय थ्री तो यहाँ पे लगना ही है।
सिमिलरली हम लोग डी I B भी लिख सकते हैं, उसकी वैल्यू भी क्या आ जाएगी two by three multiply two by three और इंटीग्रल रो ए यहां आ गया rho b same four pi r square d r into
R square. ये टर्मिनोलॉजी तो यहां पर भी क्या रहने वाली है, सेम रहने वाली है। अब आगे की जो कंडीशंस हैं वो ये है कि रो ए और रो बी की जो वैल्यूज हैं उनमें वेरिएशन है। On putting those values and integrating, integration कहां से कहां तक, मैं जीरो से लेके कैपिटल आर तक जाऊंगा, तो यहां भी जीरो टू are, यहां भी zero to R. I get the value when I do I B upon I A, it comes out to be six upon ten, which gives me the value of n to be zero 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 six, which is the required answer. Question number eight. Four harmonic waves of equal frequencies and equal intensities I naught have phase angle zero, pi by three, two pi by three and pi. When they are superposed, the intensity of the resulting wave is N I naught. Value of n. Very easy question. Superposition of S H M से हम इसमें फेजर ड्रॉ कर लेते हैं। पहला बना लिया आई not zero degree, दूसरा हमें pi by three, pi by three का मतलब at an angle of sixty degree, again I naught. इसके बाद में दिया two pi by three, two pi by three is how much, one twenty degree, ठीक है। So this angle is hundred twenty degree, again this is I naught and another one is at an angle of pi यानी कि वन एट्टी डिग्री। तो ये हमारे पास में आ चुका है। अब अगर हम ध्यान से देखेंगे तो ये वाला और ये वाला, these two will cancel out, और क्योंकि इन दोनों का कैंसिलेशन हो गया है तो हम यहां पर क्या कह सकते हैं, देखिए ध्यान से, ये दोनों कैंसिल मतलब हमारे पास में सिर्फ ये और ये बचते हैं, इनके बीच में फेज एंगल रहता है कितना, अगर मैं ये एंगल निकाल लूं तो this is sixty degree. Now I know that कि जो हम नेट इंटेंसिटी लिखते हैं वो क्या होती है, I one plus I two plus two root I one I two cos delta phi. यहां पे मुझे डेल्टा फाई पता है सिक्सटी डिग्री, I net की वैल्यू निकालनी थी, हमारे पास I one I to कितनी है, आई नॉट, तो ये हो गया two I naught plus two times, दोनों बराबर, मतलब कि ये भी I naught cos of sixty degree, cos sixty is half, this becomes three I naught, ठीक है। ये हमारे पास में आई नेट की वैल्यू आई है, आई नेट की वैल्यू थ्री आई not, मुझे कंपेयर करना था एन आई नॉट से, तो therefore the value of n comes out to be triple zero three, which is the required answer. Question number nine, in terms of potential difference, electric current, permittivity, permeability and speed of light, dimensionally correct equations is or are. ठीक है भाई, क्वेश्चन बहुत लंबा था, हम इसे पूरा तो सॉल्व नहीं करेंगे, but I will be telling you कि कैसे पोटेंशियल डिफरेंस के डायमेंशन निकालना है, current being a fundamental quantity उसके डायमेंशन क्या होंगे, एम्पियर होंगे। परमिटिविटी और परमिएबिलिटी के डायमेंशन हम लोग नहीं निकाल पाते हैं, तो मैं आपको एक हिंट दे देता हूं that the force जो होती है, एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की हम लोग बात करते हैं, तो उसमें हम लिखते हैं one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. This is what we write when we calculate the force electrostatics में। तो अगर यहां पर देखा जाए तो ये जो एप्सिलॉन not लिखा हुआ है आपके सामने, this is the permittivity. इस परमिटिविटी के डायमेंशन हम लोग इस वाले फॉर्मूले से निकाल सकते हैं। Q की जो वैल्यू होती है it is I into T, where I is the current, T is the time. तो हम लोग यहां से Q के डायमेंशंस निकाल सकते हैं। ये सभी डायमेंशंस पता है, R के डायमेंशन L, force के dimension M L T minus two, तो हम लोग एप्सिलॉन not के डायमेंशन वहां से निकाल लेंगे। Potential difference simple, potential energy divided by charge, तो वहां से हम लोग आराम से पोटेंशियल डिफरेंस के भी जो डायमेंशन है कैलकुलेट कर सकते हैं। ऑलराइट, परमिएबिलिटी, अब परमिएबिलिटी के डायमेंशन निकालने के लिए हम लोगों को थोड़ी सी दिक्कत आती है। अगर हमें ये फॉर्मूला याद हो that the speed of light is given by under root of speed of light is given by one by under root of mu naught epsilon naught, तो हमें ये निकालने में कोई दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि एप्सिलॉन not के डायमेंशन मैं यहां से निकाल लूंगा। C is the speed of light which is L T minus one, तो हम लोग आराम से म्यू नॉट के जो डायमेंशन है वो यहां से निकाल पाएंगे। और इसको करने के बाद में जब हम लोग सभी चीजें चेक करेंगे तो आप ये पाएंगे कि options A and C they match. Okay, बहुत लंबा क्वेश्चन था इसीलिए इसको बहुत ध्यान से करना था। ऑलराइट,
दिया हुआ है three h upon two pi. Question में कहा है कि de Broglie wavelength E pi upon A naught है, तो de Broglie wavelength h upon m v होती है, ऊपर नीचे आर से मल्टीप्लाई कर दो जहां पे आर रेडियस है, और पहली वाली इक्वेशन से एम we are का वैल्यू डाल दो three h upon two pi, तो क्या आ जाएगा two pi R h upon three h, h से एच उड़ा दो, ये लैम्डा का वैल्यू है। सवाल में दिया हुआ है कि इसको आप इक्वेट करो किसके बराबर, इसको इक्वेट करो पी पाई ए not के बराबर। ए नॉट को बोर्स रेडियस बोला है, जिसको जनरली हम फॉर्मूले में ज़ीरो पॉइंट फाइव थ्री लेके चलते हैं। तो two pi by three R का वैल्यू लिखेंगे, it's A naught n square by z P pi A naught. N का वैल्यू कितना होगा एंगुलर मोमेंटम में, हम जानते हैं एंगुलर मोमेंटम का formula is n h upon two pi, तो एन का वैल्यू यहां क्या रखेंगे थ्री, तो two pi by three A naught three का स्क्वायर जेड, लिथियम आयन है तो लिथियम के लिए भी थ्री रखना पड़ेगा, P pi A naught, A naught से उड़ाइए ए नॉट, पाई से उड़ाइए पाई, थ्री थ्री स्क्वायर, तो पी का वैल्यू आएगा two, which is the answer of this question. Question number सोलह के डायग्राम में ऐसा दिया हुआ है कि Q यहां है, P यहां है, बीच में रस्सी से जुड़े हुए हैं। इसको लिक्विड एल वन में और इसको लिक्विड एल टू में डाला गया है और रस्सी जो है वो टॉट है। तो पहले वाले केस के लिए हम P का एफ बी डी बनाते हैं, बायंट फोर्स लगेगा ऊपर की तरफ, रेडियस दोनों स्फीयर का बराबर है, टेंशन नीचे की तरफ और इसका एम जी भी नीचे की तरफ। पहले वाले केस से इक्वेशन मिल जाएगी sigma one four by three pi r cube g which is equal to T rho one four by three pi r cube g. ठीक है, यहां से टी का वैल्यू निकाल लो, it's sigma one minus rho one four by three pi r cube g. इसी तरीके से Q का एफ बी डी बनाएंगे, Q का एफ बी डी बनाएंगे तो उसमें टेंशन ऊपर sigma two four by three pi r cube g ऊपर और इसका एम जी नीचे की तरफ होगा। तो T plus sigma two four by three pi r cube g बराबर rho two four by three pi r cube g के बराबर होगा। T का वैल्यू यहां से rho two minus sigma two four by three pi r cube g के बराबर आएगा। ये इक्वेशन नंबर टू और ये इक्वेशन नंबर वन, दोनों ही इक्वेशन हमें T के मिले हैं तो दोनों को इक्वेट कर देते हैं। Sigma one minus rho one बराबर rho two minus sigma two. अब हमें टर्मिनल वेलोसिटी के लिए पूछा है तो टर्मिनल वेलोसिटी के लिए हम फॉर्मूला यूज करेंगे। टर्मिनल वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है two by nine r square rho minus sigma upon n into g. तो P वाले को बोला गया है कि एल टू में डालो और Q वाले को बोला गया है एल वन में डालो। तो P वाले के लिए जब हम लिखेंगे तो ये आएगा rho one minus sigma two two by nine r square g upon n. और इसी तरीके से Q वाले के लिए लिखेंगे तो वो आएगा two by nine r square rho two minus sigma one upon n one into g. यहां से सॉल्व करेंगे तो हमारे आंसर आएंगे ए एंड डी।
नाइनटीन और question number twenty basically question Hall effect का है। इस क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है कि करंट अलोंग एक्स एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। क्वेश्चन की कंडीशन के हिसाब से यहां पे चार्ज डिपोजिशन होगा क्योंकि बहते हुए करंट वाले चार्ज पे मैग्नेटिक फील्ड फोर्स लगाएगा। मैग्नेटिक फील्ड के फोर्स का फॉर्मूला हम जानते हैं क्यू we cross B होता है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में जो डेटा दिया हुआ है उसके हिसाब से यहां पर एक फोर्स लगेगा जिसकी वजह से चार्ज यहां डिपॉजिट होगा। चार्ज डिपॉजिट होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा और इलेक्ट्रिक फील्ड से पोटेंशियल डिफरेंस आएगा। क्वेश्चन में हमें पोटेंशियल डिफरेंस कंपेयर करना है दो केसेस के लिए। पहले वाले केस में हमारा जो मटेरियल है वो सेम है और डायमेंशन अलग अलग है। तो पहले हम इसकी इक्वेशन बनाते हैं क्यू we cross B में। ये तब तक चलेगा जब तक कि इसका फोर्स इलेक्ट्रिक फील्ड से बैलेंस ना हो जाए। यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू V into B आएगा, जहां पे V velocity of charge है। वेलोसिटी ऑफ चार्ज कहां से निकालेंगे? I बराबर N A V D E, यानी ड्रिफ्ट वेलोसिटी और करंट के रिलेशन से हम V D को लिख सकते हैं I by N A E। यहां वैल्यू E की इक्वेशन में रखने पर हमें I B N और एरिया जब हम लेंगे तो एरिया की जगह W into D आ जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन में जो डायमेंशन दिए हैं उससे एरिया W into D आ जाएगा। अब बात आती है पोटेंशियल डिफरेंस की, तो potential difference upon length is electric field, इसको इक्वेट करो आई बी के। तो पहले पार्ट के लिए potential difference I B into N D E आएगा। और अब जो ऑप्शन दिए हुए हैं उसके हिसाब से जब हम सॉल्व करेंगे, जैसे पहला ऑप्शन दिया है ओमेगा वन डब्ल्यू वन बराबर डब्ल्यू टू, लेकिन डी वन बराबर टू डी टू। तो जो पोटेंशियल डिफरेंस की इक्वेशन आपके पास है उस इक्वेशन में ये कंडीशन रखने से आपको टू we one बराबर we to मिलेगा, यानी ए ऑप्शन सही है। बी ऑप्शन में गलत, सी ऑप्शन भी गलत, डी ऑप्शन सही है। क्यों? क्योंकि डब्ल्यू वन बराबर डब्ल्यू टू रखोगे, डी वन बराबर डी टू रखोगे तो we to बराबर क्या आएगा? V one. This is question number nineteen of paragraph two.
पैराग्राफ टू के दूसरे क्वेश्चन जिसको कहते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी में आपको बोला है कि मटेरियल डिफरेंट है लेकिन डायमेंशन सेम है। अब इस क्वेश्चन के लिए फिर से हम वही करते हैं, ड्रिफ्ट का वैल्यू लिखेंगे I by N W D E, तो we one यानी पहले वाले केस में वेलोसिटी होगी इतनी, डायमेंशन में कोई चेंज नहीं है लेकिन मटेरियल में चेंज है, इसलिए कंसंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन डिफरेंट आएगा। सिमिलरली we to आएगा N two W D E, तो ई वन का वैल्यू यहां से हो जाएगा I B one N one W D E, तो पोटेंशियल का वैल्यू हो जाएगा I B N one D E. तो इस हिसाब से पहले ऑप्शन में दिया हुआ है बी वन बराबर बी टू और एन वन बराबर टू एन टू रखेंगे तो V one by V two का वैल्यू वन बाय टू आएगा, यानी ऑप्शन सही है। दूसरे ऑप्शन में जब हम ये वैल्यू रखते हैं तो ऑप्शन गलत आएगा, सी भी गलत आएगा। सी में आपको बोला है V one by V two, B one by N one और N two by B two रखेंगे, N one N two equal दिए हैं और B one twice of B two दिया है, तो ये भी सही आएगा, that is V one equal to twice V two. तो दो ऑप्शन सही होंगे, ए और सी।